Hey guys, welcome back to my channel. तो फायरबोल्ट ने लॉन्च कर दी है अपनी एक और नई ब्लूटूथ कॉलिंग स्मार्ट वॉच जिसका नाम होने वाला है Fire-Boltt Ninja Call Pro Plus और ये भी एक अफोर्डेबल प्राइस सेगमेंट के अंदर आती है। तो आज की इस वीडियो में इसका फुल रिव्यू देने वाला हूँ और बताने वाला हूँ इसके प्रोज और कॉन्स। तो सबसे पहले अगर बात करें इसके बॉक्स की तो इस टाइप से बॉक्स देखने को मिल जाएगा, कुछ हाईलाइटेड फीचर्स देखने को मिल जाएंगे और 100 plus active sports mode provide किए गए हैं इसके अंदर, जो कि अच्छा है। बाकी यहाँ पे और भी कुछ हाईलाइटेड फीचर्स देखने को मिल जाएंगे, चाहो तो पॉज करके पढ़ सकते हो। बाकी एक बार इसके बॉक्स को ओपन करके चेक करते हैं कि क्या कंटेंट्स देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे देखने को मिल जाएगी ये स्मार्ट वॉच, जिसको हम बाद में टेस्ट करेंगे, पर उससे पहले कुछ और कंटेंट्स चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे एक बार इसके बॉक्स को मैं ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे देखने को मिल जाएगी चार्जिंग केबल और मैग्नेटिक टू पिन केबल का सपोर्ट है इसके साथ, और केबल की लेंथ अच्छी खासी है। बाकी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी एक यूज़र मैनुअल, और यूज़र मैनुअल चाहो तो पढ़ के समझ सकते हो, और इसके अंदर प्रॉपर इमेजेस के साथ शो किया हुआ है तो आराम से सारी इन्फॉर्मेशन समझ सकते हो। बाकी वो ही सारे कार्ड्स देखने को मिलेंगे जो कि फायरबोल्ट के सारे ही प्रोडक्ट के साथ मिलते हैं। यहाँ पे सबसे पहले मिलेगा वन ईयर का वारंटी कार्ड, उसी के साथ गाना सब्सक्रिप्शन, बुक माई शो का कार्ड और बोल्ट प्ले एप्लीकेशन का कार्ड। तो ये सारी चीज़ें देखने को मिलेगी। और स्मार्ट वॉच हम चेक कर लेते हैं अब। तो स्मार्ट वॉच को सबसे पहले स्टिकर्स वगैरह हटा के एकदम फ्री कर देते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले अगर इसके फर्स्ट इंप्रेशन की बात करूँ तो यहाँ पे 46 mm का डिस्प्ले प्रोवाइड किया गया है और यहाँ पे 2.5D कर्व्स प्रोवाइड किए गए हैं, जो अगर आप यहाँ पे नोटिस कर सकते हो तो साइड्स में आपको कुछ कर्व्स देखने को मिलेंगे जो कि इसको प्रीमियम लुकिंग दे देता है। और यहाँ पे इसके क्राउन को बिल्कुल सेंटर में प्लेस किया गया है, बाकी क्राउन वर्किंग नहीं है, बाकी बिल्कुल सेंटर में प्लेस किया गया है जो कि इसको प्रीमियम लुक्स दे देगा। और यहाँ पे स्पीकर प्रोवाइड किया गया है और बैक साइड में देखने को मिल जाएंगे सेंसर्स। तो ये वाले बिल्कुल एक्यूरेट सेंसर्स होने वाले हैं और वीडियो में आगे टेस्ट करके बताऊंगा। बाकी स्टेप्स इसके अंदर अच्छी डिसेंट क्वालिटी के देखने को मिल जाएंगे और यहाँ पे रिमूवेबल स्टेप्स का ऑप्शन है और बेसिकली जिनकी थिन रिस्ट या फिर मीडियम रिस्ट होती है वो इस वॉच को परचेज कर सकते हैं। बाकी एक बार इसको ऑन करके चेक करते हैं। ओके, सो यहाँ पे फायरबोल्ट की ब्रांडिंग आ चुकी है। ओके, सो यहाँ पे ये ऑन हो चुकी है। और सबसे पहले अगर बात करूँ वॉच फेसेस की तो इस वॉच के अंदर इनबिल्ट सेवन वॉच फेसेस देखने को मिल जाएंगे और सारे ही बहुत अच्छे दिखते हैं। बाकी अगर बात की जाए डिस्प्ले की तो इस वॉच के अंदर 1.83 इंचेस का एच डी डिस्प्ले प्रोवाइड किया गया है जो कि ओवरऑल इसको अच्छे लुक्स प्रोवाइड कर देता है। और साइड में जो कर्व है ओवरऑल वो तो इसको प्रीमियम दिखा ही रहे हैं। प्लस अगर बात की जाए बेजल्स की तो आप देख सकते हो टॉप में तो बिल्कुल कर्व में भी ये लाइन जा रही है, मतलब टॉप में तो बिल्कुल जीरो बेजल्स देखने को मिलेंगे, साइड्स में भी बिल्कुल नहीं है और नीचे की साइड में कह सकते हैं बिल्कुल हल्के से बेजल्स है।
बाकी यहाँ पे एच टू एच जो डिस्प्ले होता है वो प्रोवाइड किया गया है इस वॉच के अंदर, जो कि बहुत अच्छी बात है। और खासकर टॉप पे तो आप देख सकते हो कुछ ज़्यादा ही ऊपर तक जा रही है लाइन पर, चलो बढ़िया है ये तो, बिल्कुल एच टू एच डिस्प्ले है। बाकी यहाँ पे ब्लैक कलर के अंदर ज़्यादा वॉच फेसेस दिए गए हैं, जिससे इसके अंदर बिल्कुल एच टू एच वाली फील आएगी आपको। यहाँ पे आप देख सकते हो नीचे की साइड में हल्के से यहाँ पे बेजल है ऐसा कह सकते हैं, बाकी नॉर्मल है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। बाकी यूआई की बात करें तो नीचे की तरफ स्वाइप करके कंट्रोल पैनल देखने को मिल जाएगा और अभी फुल ब्राइटनेस पे, फुल ब्राइटनेस पे अच्छी खासी ब्राइटनेस देखने को मिल जाती है, डायरेक्ट सनलाइट में विजिबल हो जाएगी। बाकी यहाँ पे राइट में स्वाइप करोगे तो रिसेंट एप्लीकेशंस देखने को मिल जाएंगे, ऊपर की तरफ स्वाइप करके एप्लीकेशंस मिल जाएंगे। और अगर बात की जाए स्मूथनेस की तो वो चेक करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत स्मूथ डिस्प्ले है, बिल्कुल भी लैग्स वगैरह नहीं मिलते, जो कि बहुत अच्छी बात है। और लेफ्ट की तरफ स्वाइप करके कुछ कंपोनेंट्स देखने को मिल जाएंगे और सभी के अंदर ऊपर की तरफ स्वाइप करोगे तो कुछ एक्स्ट्रा डिटेल्स देखने को मिल जाएगी। तो ये सभी आप एक्सेस कर सकते हो। बाकी यहाँ पे ऐड करके अपने हिसाब से कंपोनेंट्स को ऐड भी कर सकते हो। उसी के साथ यहाँ पे अपन एक बार एप्लीकेशंस के मेन्यू स्टाइल चेक, चेक कर लेते हैं कि यहाँ पे मेन्यू स्टाइल्स भी प्रोवाइड की है कि नहीं की है। तो यहाँ पे मेन्यू व्यू का ऑप्शन है, तो यहाँ पे सेलुलर व्यू मैं आपको बता चुका हूँ। तो अब अपन लिस्ट व्यू चेक कर लेते हैं। लिस्ट व्यू के अंदर एप्लीकेशन अच्छे खासे दिख रहे हैं, तो इसी के अंदर एक एक करके एप्लीकेशन एक्सप्लेन करना स्टार्ट कर देता हूँ। पर उससे पहले बैटरी बैकअप की बात की जाए तो इसके अंदर टू से थ्री डेज का बैटरी बैकअप देखने को मिल जाएगा अगर इसके अंदर कॉलिंग फीचर यूज़ करोगे, और उससे ज़्यादा मिल सकता है अगर कॉलिंग फीचर यूज़ नहीं करोगे तो। और अगर बात की जाए आईपी रेटिंग्स की तो इसके अंदर I P sixty seven की रेटिंग देखने को मिल जाएगी, तो थोड़ा बहुत पानी वगैरह गिर जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बाकी यहाँ पे आपको सबसे पहला ऑप्शन मिल जाएगा एक्टिविटी का, और इसके अंदर सारा डेटा शो हो जाएगा जिसको आप एक्सेस कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे फ़ोन कॉल का ऑप्शन है और यहाँ पे ऑन करके फ़ोन से कनेक्ट करके कॉलिंग फीचर्स को यूज़ कर सकते हो। रिसेंट कॉल या फिर कॉन्टैक्ट्स या फिर आपके जो डायलर है वहाँ से कॉल्स वगैरह प्लेस कर सकते हो। एप्लीकेशन से एट कॉन्टैक्ट्स आप सिंक कर सकते हो इस वॉच के अंदर। बाकी यहाँ पे स्पीकर की क्वालिटी अच्छी खासी है, तो कॉल्स वगैरह करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, लाउडनेस भी अच्छी है। तो ओवरऑल आप एक डिसेंट कॉलिंग क्वालिटी एक्सपेक्ट कर सकते हो इस स्मार्ट वॉच से। उसके बाद है स्लीप मॉनिटर, जो कि वर्किंग होने वाला है इस स्मार्ट वॉच के अंदर, और आपको एक्यूरेटली कैलकुलेट करके बता देगा कि कब, कब आपकी मतलब रेस्टफुल स्लीप थी और कब लाइट स्लीप थी, तो वो सब आप यहाँ पे देख सकते हो। बाकी यहाँ पे हार्ट रेट सेंसर भी प्रोवाइड किया गया है, तो देखते हैं एयर के अंदर रीडिंग शो करता है या नहीं करता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो विद इन सेकेंड्स इसने पहचान लिया कि मैंने वॉच नहीं पहनी है और यहाँ पे रीडिंग शो नहीं की। बाकी अगर बात की जाए हार्ट रेट सेंसर की एक्यूरेसी की, तो इसकी एक्यूरेसी को मैंने ऑक्सीमीटर से कंपेयर करके देखा है और ninety nine, ninety two ninety five percent तक एक्यूरेट रिजल्ट्स आ जाते हैं इसके अंदर। तो हार्ट रेट सेंसर वर्किंग होने वाला है। बाकी हार्ट रेट सेंसर के बाद यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा एस पी ओ टू का, तो इसको चेक करते हैं।
तो यहाँ पे एक बार इसे ऑन करता हूँ। ओके, इसको पता चल गया है कि मैंने नहीं पहनी, बट फिर भी तो यहाँ पे आप देख सकते हो SpO2 के लिए dedicated red light sensor provide नहीं किया गया है। और वैसे भी मैं आपको सारे वीडियोस में बोलता हूँ कि SpO2 के लिए आप स्मार्ट वॉचेस पर रिलाई नहीं कर सकते, तो SpO2 के लिए आप रिलाई नहीं कर सकते। हार्ट रेट ठीक ठाक एक्यूरेसी मिल जाएगी। उसके बाद यहाँ पे स्पोर्ट्स मोड का ऑप्शन है और इसके अंदर 100 प्लस स्पोर्ट्स मोड प्रोवाइड किए गए हैं, जो कि बहुत अच्छा नंबर है। और अगर बात की जाए इसके पेडोमीटर की एक्यूरेसी की, तो वो भी अच्छी खासी एक्यूरेसी देखने को मिल जाती है। मैंने 110 स्टेप्स चल के देखा था और इसके अंदर 112 शो हुए थे। उसके बाद मैंने 250 स्टेप्स चल के देखा था और इसके अंदर 275 शो हुए, तो काफ़ी हद तक अच्छी खासी एक्यूरेसी देखने को मिल जाती है पेडोमीटर की। उसके बाद यहाँ पे वेदर का ऑप्शन है, सेवन डेज का वेदर इसके अंदर चेक कर सकते हो। उसके बाद है ऑप्शन मैसेजेस का, फोन से जो भी नोटिफिकेशन वगैरह है वो इस वॉच के अंदर देख सकते हो। उसके बाद है ऑप्शन रिमोट कैप्चर का और उसके बाद है टाइमर का ऑप्शन और इसके अंदर अपने हिसाब से कस्टमाइज भी कर सकते हो। मैक्सिमम 120 मिनट्स का आप टाइमर यहाँ पे लगा सकते हो। उसके बाद है रिलैक्स, और रिलैक्स के अंदर जाके दो ऑप्शन है, फॉलिंग अस्लीप और स्ट्रेस। तो बेसिकली ये आपको ब्रीदिंग के लिए गाइड करेगी स्मार्ट वॉच, तो इसके हिसाब से ब्रीदिंग करके आप रिलैक्स हो सकते हो एक तरीके से। उसके बाद है ऑप्शन अलार्म्स का, टोटल थ्री अलार्म्स आप एक टाइम पे रख सकते हो, एप्लीकेशन से आपको सेट करने पड़ेंगे। उसके बाद यहाँ पे वॉच से आप ऑन या ऑफ कर सकते हो। उसके बाद है ऑप्शन म्यूजिक प्लेयर का, और क्योंकि इसके अंदर इनबिल्ट स्पीकर अवेलेबल है तो वॉच के अंदर ही म्यूजिक सुन सकते हो, जो कि बहुत अच्छी बात है। और अगर बात की जाए स्पीकर की, तो स्पीकर एकदम लाउड है, क्रिस्प है, क्लियर है, तो आप इसके अंदर सॉन्ग्स वगैरह सुन के एंजॉय कर सकते हो। उसके बाद है ऑप्शन स्टॉप वॉच का, और इसको एक्सेस कर सकते हो, अच्छे से वर्क करता है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती। और उसके बाद है फाइंड फोन का फीचर, और उसके बाद है गेम्स, और बेसिकली थ्री गेम्स प्रोवाइड किए गए हैं इसके अंदर। एक है थंडर बैटलशिप, और उसके बाद है यंग बर्ड, और यंग बर्ड बहुत ज़्यादा फेमस गेम है। सो ये आप खेल के टाइम पास कर सकते हो और टच रिस्पॉन्स अच्छा है तो अच्छे से आप गेम्स एंजॉय कर सकते हो। उसके बाद ऑप्शन डिस्प्ले का, और सेटिंग्स के अंदर जाने के बाद यहाँ पे डिस्प्ले के अंदर आपको ये सारे ऑप्शन मिलेंगे, और यहाँ पे ऑटो स्लीप या फिर वॉच फेस या फिर ये सारे ब्राइटनेस या फिर मेन्यू स्टाइल आप यहाँ से सेट कर सकते हो। डीएनडी मोड देखने को मिल जाएगा, वाइब्रेशन आप ऑन ऑफ कर सकते हो, लो पावर मोड है और फ़ोन कॉल का ऑप्शन है तो इसको ऑन करके आप कॉलिंग फीचर्स को इनेबल कर सकते हो। और यहाँ पे ऑप्शन है फ़ोन रीसेट का, और उसके बाद है सिस्टम, सिस्टम के अंदर बेसिक्स ऑप्शन है और लास्ट में अबाउट सेक्शन देखने को मिल जाएगा। तो बेसिकली यही सारे एप्लीकेशंस और फीचर्स है इस वॉच के अंदर। बाकी एक वॉच फेस यहाँ पे मैं ये वाला लगा के बताता हूँ, ये वाला मेरा फेवरेट वॉच फेस है, मैं पर्सनली यही यूज़ करता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि अच्छी खासी क्वालिटी है इसकी। बाकी यहाँ पे अगर लास्ट में अब अपन बात करें कंक्लूजन की, तो ये आने वाली है टू थाउजेंड रुपीज़ के प्राइस सेगमेंट के अंदर, और टू थाउजेंड रुपीज़ के हिसाब से मेरे हिसाब से बहुत अच्छी डील है, क्योंकि इसके अंदर आपको कॉलिंग फीचर मिलेंगे, डिस्प्ले बड़ा है, अच्छी क्वालिटी का है, प्लस यहाँ पे कर्व्स बहुत अच्छे आते हैं, फीचर्स भी बहुत सारे हैं। ओवरऑल एक डिसेंट प्रोडक्ट है टू थाउजेंड रुपीज़ का, और अगर आपका उतना बजट हो तो इसको आप ज़रूर से कंसिडर कर सकते हो।
तो अगर ये वॉच पसंद आ रही हो, अगर बाय करनी हो तो आपको बाइंग लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, डिस्क्रिप्शन जरूर से चेक कर सकते हो। और अगर आज का वीडियो अच्छा लगा हो और कुछ इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कर लेना। मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।